नमस्कार बहुत स्वागत आपका इस बुलिटिन में मैं हूँ आपके साथ अवंतिक अश्रिवास्ता बुख करेंगे सबसे पहले शुफपुरी से मिल रही बड़ी कबर का वैद हत्यारों का जखीरा बरामत किया गया है खनियादाना पोलिस ने जखीरा पकड़ा है 20 पिस्टल और 20 जिन्दा कार्तूस मिले है एक आरूपी पोलिस के हत्य चड़ा है जैपुर से शुपुरी बेचने के लिए हत्यार ले जाए जा रहे थे इसी दोरान फॉरण पोलिस ने कारवाई करते हुए हत्यारों को जब्त कि कि बड़ी जानकारी आपके साजा कर रहे हैं शुपुरी से बड़ी खबर है क्या कुछ कारवाई हुई है सही कि अशोक से हम समझेंगे अशोक क्या कुछ जानकारी अभी तेक इस मामली पर अबंदिका मैं बता दूँ कि यह जैपुर में बागिरा शार्मा नाम का अतियार का कारोवार करने वाला जैप्ती है जिसके मारफ़त जहांती के राज्ते यह त्यार शूपुरी लाए जा रहे थे तो इसे मुख्विर की सूचना पर खनियांदना पुलिस पेट्रल पम के साथ कार को रोक करके उसमें से चप्टिया है इसमें 20 पिस्टल 20 जिंदा किसी कनिक्षन होने के बात ऐसे जानकारी के किसी गरोष से तालग सकता है जो जानकरी उस आरूपी से लगी है उसके अनुसार भागीरत सर्मा जो है भागीरत सर्मा के बारे में उसी वक्त कहना है कि अवेध कारूवार करता है और खरगोन से ही अतियार बनवाना उसके दुरार बताए गया है चीक है बहुत शुक्री आपका शोकिस पुरी ज्वानकारी के लिए तो पुलिस की तरफ से बड़ी कारवाई और इधर ग्वालियर से एक बड़ी खबर है जहां बदला है मौसम कमजाज एक बार फिर से कई लाखों में तेज आंदी और बारिश की सूचना है सामने आ रहे है कटोरा ताल अलाके में पुरानी एक भारी पेड़ गिर गया है कटोरा ताल अलाके से सूचना सामने आ रहे हैं ग्वालियर से बड़ी ज्वानकारी एक बार फिर से गर्मी के मौसम में राहत के बादल चाय है और कई लाखों में तेज आंदी की भी जानकारी साथी साथ हलक की गई थी मौसम विभाग की तरफ से उसी के अनुरूप कई जिले सेम अधर प्रतेश में जहां पर बारिश को दौर एक बार फिर से शुरू हो गया है ग्वालिव जंबल अंचल में भी कही न कहीं राहत की छीटे पड़े हल्की बारिश और साती साथ यह पेड़ गेरने की इसकी नीचे वाहन दबे हुए हैं यह तस्वीर हैं आपकी टीवी स्क्रींस पर आपको लगातार दिखा रहे हैं हलकी बारिश और तेज आंधी यहां पर आई इस वज़े से दुरगटना किसी जनहानी की अभी तक सूचना नहीं है हो सकता है कि इस गाड़ी में कोई सवार ना हो और रहज भरी बात यही कि किसी व्यक्ति को कोई नुकसान नहीं पहुंचा है चार्णक से यहां पर पेड़ गिर गया है मुखि मार्ग कहलाता है काटूरा ताल का यह लाका और जल्सी जल्द इस इस मार्ग को दुबारा से चुरू करने की कोशिश हो रही तस्पीर है आप देख रहे हैं पेड को काट कर एक बार फिर से मार्ग को खाली करानी की कवायद जारी कि मौसम का मिजाज बतला हलकी ठंडग घुली हुई एक वाले में लेकिन इस बीच कुछ इस तरह की घटना है जो की चिंता भी बढ़ाती है एक भारी भर कम पेड़ गरिया गनिमत ये रही कि कोई जक्ती इसकी चपेट में नहीं आया नहीं तो एक बड़ी धुर घटना हो सक करती थी आला कि वाहन देखे आप पूरी तरह से क्ष्रतिक रस तो चुका है और अब पन्ना से अगली बड़ी खबर सामने आ रही है जहां मकान की विवाद में जमकर मारपीट हुई है मारपीट में बच्चे और महिलाएं भी जखमी हुए हैं 12 से जादा लोगों ने एक पक्ष पर हमला किया पॉलिस ने दोनों पक्षों पर केस तरच कर लिया है अमान गंज थाना शेत्र का ये पूरा मामला ये तस्वीर आप देखे बुरी तरह से मारपीट की जा रही है मकान की विवाद को लेकर ये पूरी बाची चुरू भी बाचीत विवाद में बदली कर विवाद के बाद ये मारपीट की तस्वीरें सांवे आ रही है महिलाओं और बचे सी भी मारपीट की गई है तस्वीरिया आप देखे बारा से जादा लोगों पर एट पक्ष पर हमला और ये तस्वीर जूसमें महिलाये भी बचाओ करती हुई नज़र आ रही है एक पॉलिस ने दोनों पक्षों पर केस दर्च कर लिया है चुकि तस्पीरे निश्यत तोर पर चिंता जनक दिन दहाडे एक पक्ष के लोगों पर हमला हो जाता है मारपीट होती है पुरी तरह से कई सारे लोग भी महाँ पर मौजूद है लेकिन शायद इतनी गंभीर गटना कि क खलाफ केस दर्च किया है जाच में फिलाल पुलिस जूटी हुई असल बज़े का पता लगाने की कोशिश लगातार कर रही है अगर मकास जुड़ाई विबाद है असल क्या बज़े है ये तफ्तीश में सापके आएगा और अब जबलपूर से अगली बड़ी खबर NIA ने दो लोगों से पूछताच की बाद उन्हें छोड़ दिया है मोहमद शाहित मोहमद बिलाल को छोड़ा है ताथ करीब साड़े दस बज़े से खिराशत में थी और ओम्ती थाना पुलिस में दोनों से ही पूछताच चल रही थी NIA ने दोनों भाईयों को सुभा 10 बज़े छोड़ दिया है सबजी कठेला लगाता है मोहमद शाहित और NIA की पूछताच की बाद परवार ने इस मामले में जानकारी देने से इनकार कर दिया है परवार भी हाला की डरे हुए होंगे और आसपास रहवाजी शेत्रों में भी डर का माहौल क्योंकि NIA और NTS की तरफ से लगातार कारवाई चल रहे है आला की देश विरोधी गतिविदियों परंकोष लगाने की कोशिश में कारवाई लेकिन निशत तोर पर शेत्रों में डर का माहौल इस वज़े से जिन दो लोगों को छोड़ा गया हैं कि परवार वाले भी बातचीत करने के लिए राजी नहीं है इस मामले पर बिल्कुल भी बातचीत नहीं कर रहे हैं कल राज साड़े दस बजे हिरासत फिलिया गया था दोनों को पूछताच हुई और पूछताच के बाद सुभा दस बजे उनने छोड़ दिया गया कोशिश की गई कि परवार जनों से पूछताच कर सके लिखिन उनकी तरफ से जानकारी नहीं दी गई इस यह की पवन जोड़ रहे हैं जादा जानकारी के लिए पवन क्या कुछ अपडेट इस पूरे कारवाई को लेकर अभी तर जी बलकुल यह NIA की जो करवाई ही है उसके बाद में अभी हलाकी NIA की तीम जवलपुर में हैं लेकिन एक के बाद एक नई नई जानकारीया सामने आरी है और उसी के तहट ये भी सामने आया कि बिलाल और शाहिद नाम के दो लड़कों को भी NIA ने हिरासत के लिए पुछ ताच के लिए हिरासत में लिया था जिन है रात भर पुछ ताच के लिए कट्ड़ी में रखा गया और उसके बाद सुबर दस बजे उन्हें छोड़ दिये गया जाननी की कोशिश की किस तरह के सवाल किये गए क्या पूछ ताच की गई लेकिन कोई भी इस वर्षे में जानकारी नहीं दे रहे हैं तो माना जा सकता है कि इस बड़ा नेट बर्क जवलपूर में ऐसा लग रहा है कि बड़ा नेट वर्य हाँ पार शक्री है और को पकड़ा गया था संदिक्दों को उनसे इंपुट मिलने के बाद में ही जवलपुर में यह कारवाई की अभी तक यहीं सुक्रों के हवाले से जानकारी सामने आई है फिलहा लैना यह की तीम जवलपुर में है असा पता चला है और जल्द ही और भी कुछ नई आनकारीया सा सामने आई है बिल्कुल यह शुरू में यहीं आशंका जाहिर की गई थी के एचिव टी से इसका कनेक्शन है और उसी के तहती यह कारवाई की गई है देर शाम जब एना यह की तीम पहुंची तो तकरीवां 200 पुलिस कर्मी और एक तरजन से ज्यादा आई पैस अधिकारी जसे आना यह की टीम में शामिल तकरी, जसमने में मैं बोपाल पहुंचने के तत्काल बाद देर शाम से ही घेरबंदी और उमृतिं सहथे जो समार μέ Help यह खता दिक、 ते जो महां बहुंता है यह उधिकारी तिक के लोएर zijn वरिश्ट वकील है ठाजनी में उनके घर पर जाज की गई उन्हें दौनों को हिरासत में लिया गया उसके अभी भी उनकी पहरवी करते हैं तो यह तमाम लोग हैं जिनके खिलाफ में कारवाई की गई इन्हें हिरासत में लिया गया किया कुछ कनेक्शन सामने आते कौन से बड़े कुलासी होते हैं बहुत शुक्री आपका इस पूरी जानकारी के लिए फिलाल लेकि जब दुकान नहीं हटाई गई तो निगम ने बुल्डोजर कारवाई की तस्वीरे देखें इस कारवाई की बुर्हानपुर का ये पूरा टाजारा जिसमें ये तस्वीर साफ तौर पर सामने आई है इस तरह से अवैद कबजों के खिलाफ निगम की टीम लगातार क अटाई गई और इसलिए फॉरान आक्शन मोड में निगम की टीम और यहाँ पर बुल्डोसर लेकर पहुंचे इस अवैद कबजों को अटा दिया गया तस्वीरे इस बात को भी बया करती है कि हंगामा भी वहाँ पर कम नहीं हुआ होगा तस्वीरे आप देख रहे हैं बड़ी संख्या में लोग यहाँ पर मौजूद है जो कि इस कारवाई का बरूद कर रहे थे लेकिन चुकि अवैद कबजा था फॉरा निगम ने बॉल्डोसर चला कर सिद्वस्त किया सारंगर से एकली बड़ी खबर है जहां 30 से जादा महिलाई ठगी का शिकार हुई है महिलाओ के नाम पर मोटर साइकल फाइनेंस करवाई गई ठगी में फाइनेंस कंपनी और शोरो मालिक की मिली भगत पाई गई है शोरो मालिक और फाइनेंसर पर अब तक केस दर्ज नहीं हुआ है ये एक मुखे पहलो उस पूरी गटना का डेस्पी ने आरोपियों के संक्या बढ़ने की आशक का जाहिर की है ऐसा हो सकता है कि अन्य लोगों की नाम भी इसमें सामने आए कि दोस्तों से जादा गाडियों की जबती की भी बात अब सामने आ रही है महासमुद और राइगर जिले में भी गाडियां बेची गई अभी तक जो जानकारी मिली है उसके अनसार अभी तक कोई केस दरजने गुआ है हाला कि ये भी कहा जा रहा है कि कुछ और भी लोग हो सकते हैं जिनकों इन्होंने ठगी का शिकार बनायों फिलाल तीस महिलाओं के नाम पर जो गाड़ी फाइनांस करवाई गई थी इस बारे में जानकारी सामने आई है अब देखना होगा क्या ये संख्या आगे बढ़ती है साथी साथ पुलिस की तरफ से अभी तक कारवाई क्यों नहीं इस पर भी एक बड़ा सवाल ये बताया जा रहा है कि ठगी का शिकार हुई है महिलाएं पुरे मामले का खुलासा भी है और लगातार अपडेट भी सामने आ रहे हैं लेकिन इसकी बावजूद पुलिस की तरफ से संख्या नहीं पाइनेंस कामपनी और शोरूम मालिक के खलाफ अभी तक केस दर्ज नहीं किया गया है शोरूम मालिक और फाइनेंस कामपनी की मिली भगज इसके वज़ए से कई लोग ठगी का शिकार हो गए तीस महिलाओं के सूची अभी तक मिली है कई और शिकार भी सामने आ सकते हैं हो सकता है कुछ और लोगों को ठगी कर शिकार बनाया हो ये भी जानकारी है कि दोसो से ज़ादा मोटर साइकल से इसी तरह से बीची गई है चुकि केस दर्ज नहीं हुआ है इसलिए पोलिस की भूमिका पर भी सवाल कि आखिर राकानूनी आक्शन क्यों नहीं हुआ इन पर आरोपियों के संक्या वढ़ने की भी आशंका और इसलिए मामला और जादा गम भी रो सकता है सहीगीहरपाल जाद जान करी देंगे हर पाल क्या करभाय अभी तक इस पूरे मामले को लेकर जिए अमनतिक डिंगए क्या करवा नहीं विजा बढ़नें कि जवा Crisis नहीं नहीं की है लेकिन जल्दना गिरफ्तारी करने के बात रही चाहीं है जब हमने एज़ोपी से बात की तब उनका कहना है कि इस तरह की जो ठगी है ये केवल सारंगर जिले में नहीं हुई है, सारंगर के अलावा सारंगर, रायगार और महासमुन के जिलों में जो है इस तरह की गाडियां बेची गई है पुलिस का कहना है कि जो फाइनेंस कमपनियां है, फाइनेंस कमपनियों के तवारा महिलाओं के जो डॉकिमेंट्स है उसको ले करके महिलाओं के बिना उपस्तिती के ही फाइनेंस कर दी गई और गाडियां रिलीज कर दी गई जब गाडियों के जब उसके भुक्तान करने के लिए जब फाइनेंस कमपनिया महिलाओं तक पहुंची तब महिलाओं को ठगी होने का एसास हुआ जब बैंक के पास गई तो उनका भी कहना था कि आपके नाम से गाड़ी जो है निकाला गया है और गाड़ी लोन पर है लोन चुकाना पड़ेगा इसको लेकर जब महिलाओं पुलिस थाना गई तो पता चला कि उनके साथ जगी हो चुकी है और कोई अन्य वेक्ति जो है उनके पर स्यदिक हो सकते हैं कि अवन पिकाला ठीक है बहुत शुक्रिया आपका अरपालिस पुरी जोनकारी के लिए और आई अब रू करेंगे सुपरफास सेंचुरी का नाई संसत्भवन को लेकर पीम नरेंद मोदी का ट्वीट लिखा नाई संसत्भवन की मारत देखकर हर भारतिय होगा गौरवानवेत अपनी आवास के साथ वीडियो शेयर करने की पीम ने किया भी नए संसत भवन में सेंगोल की स्तापना का दिली में किया गया रिहरसल तमिल मलाई मंतिर में पारंपरिक तमिल परंपराओं के साथ किया गया मंत्रो चार दिली में पियमोदी के अध्यक्षता में जारी है नीती आयो की बैठक बैठक के लिए पहुँचे राज्यों के मुख्यमत्री बैठक की थीम है दोहजार सैतारिस में विक्सित भारत नीती आयो की बैठक में पियमोदी और ग्रेमात्री अमिट्राश शामिल, सिम्शुराज और भूपेश पर हेल भी मौजूद राज्यों के विकास के सौ से जादा महतपूर मुदों पर मन्थर दिली एंसियार में बदला मौसम का मिजास, तेज हमाओं के साथ सुबह से हो रही जवाजम बारिश, दिली एरपोर्ट से ओडान भरने वाली फ्लाइटों पर भी दिखासर जबलपूर में एनाईय ने हाई कोट के वकील समेट तीन को लिया हिरासत में, टेरर फंडिंग के इंपोर्ट पर जबलपूर के तेरा इलागों में दविश, राज से दविश का सिलसिला जा ली जबलपूर में एनाईय ने दो लोगों से पूछताच के बाद उन्हें छोड़ा, महमद शाहिद, महमद दिलाल को छोड़ा, राज साड़े दस बजे लिया था दोनों को हिरासत में मोपाल में स्मार्ट सिटी प्रोजेक के तहट खाली कराय जा रहे मकान, शासिखे एदिकारी करमचारियों के मकान कराय जा रहे खाली, मकान खाली कराने की विरोध में कॉंग्रस का धर्णा चिनावी साल के मदे नजर, फुल आक्शन में बीजेपी, मंधनों का दौर जारी, खजराहों में होने वाले कारकरम को लेकर बाठक, तीस दिरों के कारकरम की तैयारियों के लिए बनी रूप रिखा पन्नावे मकान बनाने को लेकर दो पक्षों में जमकर विबाद, बारा से जादा लोगों ने दूसरे पक्ष के साथ की जबरदस्त मारपीट, महिलाओं बच्चों तक की पिटाई, पुलिस ने दोनों पर केसिस की तर्च किया और नए संसद भवन की चर्चाएं चारो रोरें, जितना विशाल ये संसद भवन और स्मार्ट फीचर से लेस है, उतना ये विशाल इसके निर्मान की कहानी भी है, पूरी रिपॉर्ट देखें प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी 28 मई रविबार को नए संसद भवन का उधगाचन करने वाले हैं पीए मोदी इसके साथ ही एतिहासिक राजदंड सेंगोल को भी स्थापित करेंगे, जिसे लोगसभा अध्यक्ष के आसन के सामने रखा जाएगा लेकिन बात अगर लोगतंत्र के इस मंदर निर्मान की करें तो पूरा देश इसमें अपनी सहभागिता निभाता दिखाई दिया है सरकारी अधिकारियों के अनुसार सागोन की लकडी नागपुर महराश्ट्र से मंगवाई कई थी जबकि बलुआ पत्थर लाल और सफेद सरम थुरा राजिस्थान से खरीदा गया यानि कुल मिलाकर नई संसत के निर्मान में देश भर के अलग-अलग राजियों से निर्मान कार्य और सामगरियों का इस्तमाल किया गया कहां से क्या आया? महराश्ट के नागपुर से सागाउन की लकडी मंगाय गया राजिस्थान के सरम थुरा से संड स्टोन मंगाय गया उधर यूपी के मिर्जापुर से कार्पेट बुलाय गया अगर तला से बांस की लकडी की फ्लोरिंग तो राजनगर और नौइडा से स्टोन जाली वर्क किया गया और अंगाबाद और जैपुर से अशोक प्रतीक इंदोर से आया अशोक चक्र मुंबई से मंगाय गया फरनीचर जैसल मेर से लाल लाक तो राजस्थान के अमबाजी से सफेद संग मरमर बुलवाया कया राजस्थान के उदैपुर से केसर या ग्रीन स्टोन मंगवाया कया आबुरोड और उदैपुर से पत्थर की नकाशी कराए गई कुछ पत्थर राजस्थान के कोट पुतली से भी मंगवाया कया इतना ही नहीं हर्याना के चकरी दादरी से M.Sand को तो NCR से Fly Ash Bricks को मंगवाया कया गुजरात के एहमदाबाद से ब्रास वर्क और प्री कास्ट ट्रेंच बुलवाया कया दमन दीव से L.S.R.S. False Ceiling Steel Sunrachna बुलवाय कई बता दें कि प्रधान मंतरी नरेंद्र मोधी 28 माई को नए संसत भवन का उद्धाचन करने वाले हैं इसके शुरुवात सुबह साड़े साथ बजे से हो जाएगी वहीं नए संसत भवन के निर्मान की बात करें तो इसमें एक भारत श्रेष्ट भारत की जलक नजर आती है Bureau Report, News 18 और इसी के साथ बुलिटिर में इतना ही देखते रही नियूस इटीन